नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Nuskha TV में। दोस्तों, आज अपनी इस वीडियो में हम जानेंगे अश्वगंधा के Benefits और Side Effects के बारे में। जी हाँ दोस्तों, अश्वगंधा एक आयुर्वेदिक औषधि है जो कई लाइलाज बीमारियों को ठीक करने की क्षमता रखती है। दोस्तों, अश्वगंधा का इस्तेमाल कई बीमारियों में दवा के रूप में किया जाता है। अश्वगंधा दवा, चूर्ण, कैप्सूल के रूप में आपको आसानी से बाजार में मिल जाती है। जी हाँ दोस्तों, अश्वगंधा कई रोगों में तो रामबाण की तरह काम करती है। सर्दियों में अश्वगंधा को जड़ी बूटी के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। इस जड़ी बूटी के बड़े ही असरकारक परिणाम हैं। दोस्तों, अश्वगंधा के बहुत सारे फायदे होते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि अश्वगंधा के नुकसान भी होते हैं? तो आज हम आपको अश्वगंधा के फायदे और नुकसान के बारे में जानकारी देंगे। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं अश्वगंधा के फायदे के बारे में। इसमें सबसे पहला है, अश्वगंधा कैंसर जैसी खतरनाक बीमारी में बहुत असरकारक है। अश्वगंधा का इस्तेमाल कई रिसर्च में यह बताया गया है कि अश्वगंधा कैंसर सेल्स को बढ़ने से रोकता है और कैंसर के नए सेल्स नहीं बनने देता। यह शरीर में रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीसीज का निर्माण करता है, जो कैंसर सेल्स को खत्म करने और कीमोथेरेपी से होने वाले साइड इफेक्ट से भी बचाने का काम करता है। दूसरा है दोस्तों, अश्वगंधा में मौजूद ऑक्सीडेंट आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाने का काम करता है, जो आपको सर्दी जुकाम जैसी बीमारियों से लड़ने की शक्ति प्रदान करता है। अश्वगंधा वाइट ब्लड सेल्स और रेड ब्लड सेल्स दोनों को बढ़ाने का काम करता है, जो कई गंभीर शारीरिक समस्याओं में लाभदायक होता है। तीसरा फायदा है, महिलाओं में सफ़ेद पानी की वजह से उनका शरीर कमज़ोर होने लगता है, जिसका असर उनके गर्भाशय में भी पड़ता है, लेकिन अश्वगंधा के सेवन से महिलाओं को इस रोग से निजात मिल सकती है। चौथा फायदा है दोस्तों, अश्वगंधा मानसिक तनाव जैसी गंभीर समस्या को ठीक करने में लाभदायक है। एक रिपोर्ट के अनुसार तनाव को लगभग सत्तर फीसदी तक अश्वगंधा के इस्तेमाल से कम किया जा सकता है। दरअसल आपके शरीर और मानसिक संतुलन को ठीक रखने में असरकारी है। इससे अच्छी नींद आती है। अश्वगंधा कई समस्याओं से छुटकारा दिलाने का काम कर सकता है। और पांचवा फायदा है दोस्तों, अश्वगंधा का इस्तेमाल आपकी आंखों की रोशनी को बढ़ाने का काम करता है। रोज़ दूध के साथ लेने से आंखों के अलावा स्ट्रेस से भी बचा जा सकता है।
आइए दोस्तों, अब जानते हैं अश्वगंधा से होने वाले नुकसान के बारे में। जी हाँ, इसमें सबसे पहला है ब्लड प्रेशर से ग्रस्त लोगों को अश्वगंधा डॉक्टर के परामर्श से ही लेना चाहिए। जिनका बीपी लो होता है उन्हें अश्वगंधा का सेवन नहीं करना चाहिए। दूसरा नुकसान है अश्वगंधा का अधिक इस्तेमाल पेट के लिए हानिकारक हो सकता है। इसको लेने से डायरिया की समस्या हो सकती है, इसलिए इसके इस्तेमाल से पहले आप डॉक्टर की सलाह लें, उसके बाद ही इसका सेवन करें। तीसरा है दोस्तों, अश्वगंधा का इस्तेमाल नींद के लिए अच्छा है, लेकिन इसका बहुत दिनों तक इस्तेमाल आपको नुकसान भी पहुंचा सकता है। चौथा नुकसान है, अश्वगंधा का सही डोज न लेने से आपको उल्टी और जी मिचलाने जैसी समस्याएं हो सकती हैं। और पांचवा है, अश्वगंधा का ज़्यादा प्रयोग आपके लिए नुकसानदायक भी हो सकता है। अश्वगंधा के ज़्यादा इस्तेमाल से आपको बुखार, थकान, दर्द की शिकायत भी हो सकती है। तो ये था दोस्तों अश्वगंधा के कुछ फ़ायदे और होने वाले नुकसान। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें। एक बार फिर आपसे मुलाकात होगी अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।